दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय को कवर करने जा रहे हैं वो है आधुनिक आवर्त सारणी सन 1913 में हेंरी मोजवे ने बताया कि तत्व के पर्मानु द्रव्यमान की तुलना में उसकी पर्मानु संख्या जेड अधिक आधार भूत गुण धर्म है तदनुसार मेंडलीफ की आवर्त सारणी में परिवर्तन किया गया तथा पर्मानु संख्या को आधुनिक आवर्त सारणी के आधार के रूप में स्वीकार किया गया इस आधुनिक आवर्त नियम को इस प्रकार वर्णित किया जा सकता है तत्वों के गुण धर्म उनकी पर्मानु संख्या का आवर्त फलन होते हैं पर्मानु संख्या से हमें पर्मानु के नाभिक में स्थित प्रोटोनों की संख्या का पता चलता है तथा एक तत्व से दूसरे तक बढ़ने पर इस संख्या में एक की बढ़ोतरी होती है तत्वों को उनके परमानु संख्या के आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर जो वर्गी करण प्राप्त होता है उसे आधुनिक आवर्त सारणी, Modern Periodic Table कहा जाता है आप देख सकते हैं कि आधुनिक आवर्त सारणी में मेंडलिफ की आवर्त सारणी की तीनों कम्यों को सुधारा गया है आईए, अब हम आधुनिक आवर्त सारणी में विभिन्न तत्वों की स्थिती के बारे में चर्चा करते हैं आधुनिक आवर्त सारणी में 18 उर्द्वाधर स्थंब हैं, जिनें समूह ग्रूप्स कहा जाता है और 7 ख्षैतिज पंक्तियां हैं, जिनें आवर्त पीरियड्स कहा जाता है आवर्थ सारणी के लंबे रूप में साथ आवर्थ पीरियद्स हैं एक आवर्थ में तत्वों की परमानु संख्या लगातार होती है पहले आवर्थ में दो तत्व हैं और इसे बहुत छोटी आवर्थ, very short period कहा जाता है दूसरे और तीसरे आवर्थ में आठ तत्व होते हैं और इन्हें छोटे आवर्थ, short period कहा जाता है चोथे और पांचवे आवर्थ में अठारा तत्व होते हैं और इन्हें लंबे आवर्थ, long period कहा जाता है छठे और सात्वे आवर्थ में 32 तत्व होते हैं और इन्हें बहुत लंबे आवर्थ, very long period कहा जाता है विभिन कक्षू में भरे जाने वाले इलेक्ट्रोनों की संख्या के आधार पर हम इन आवर्थों में तत्वों की संख्या बता सकते हैं किसी कोश में इलेक्ट्रोनों की अधिक्तम संख्या एक सूत्र 2N2, 2N2 पर निर्भर करती है जहां N नाभिक से नियत कोश की संख्या को दर्शाता है जैसे के कोश प्रथम आवर्थ में दो तत्व हैं L कोश दूसरे आवर्थ में आठ तत्व हैं तीसरे, चौथे, पांचवे, छटवे एवं सात्वे आवर्थ में तत्वों की संख्या क्रमशह आठ, अठारा, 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 बत्तीस और बत्तीस होती है इसका कारण आप उच्च कक्षा में पढ़ेंगे आवर्थ सारणी में उर्ध्वा धर्स तंभू को समूह कहा जाता है आवर्थ सारणी के लंबे रूप में अठारा समूह है इनकी संख्या एक से अठारा है समूह एक आवर्थ सारणी के बाई ओर है जबकि 18 तालिका के चरम दाई ओर है समूहों में तत्वों की लगातार परमानु संख्या नहीं होती है दोस्तों, इस वीडियो में हमने आधुनिक आवर्त सारणी Modern Periodic Table के बारे में अध्ययन किया अगली वीडियो में हम आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ती कर दोस्तों, जा पूस्तों है जाए्ट अगली वीडियो में में आवर्त सारणी की प्रवाट्स